तो बच्चों आज हम spring और string के ऐसे questions करेंगे जिसमें हम spring या string को cut कर देते हैं और acceleration या tension before cutting और after cutting निकालते हैं तो ऐसे कुछ standard questions हैं, अच्छे questions हैं आज हम वो करने वाले हैं तो आज का पहला question है एक spring ऐसे करके एक mass को लड़काए हुए है और यह mass 2kg का है इसके नीचे एक spring लड़ी है इसके नीचे जो mass है यह भी 2kg का है इसके नीचे एक spring है और यहाँ जो mass है यह भी 2kg का है ओके? बच्चो एक काम यह करते हैं क्यूंकि तीनो masses जो है तीनो masses 2kg के हैं तो बेटा इन blocks का नाम लिख लें अलग-अलग ताके बाद में confusion ना हो इसको हम A बोलने इसको B बोलने और इसको C बोलने अब यहाँ जो question है वो यह है कि हमने इस string को काटा है इस string को क्या किया है? काटा है ओके? और जिस वक्त काटा है उसके फॉरण बाद हमको क्या क्या चाहिए? question क्या है? find tensions and acceleration just after cutting S2 बच्चों Spring हो या Spring हो तीनों चीज़े दोनों चीज़े S से ही आती है हम इसको Spring 1 इसको String 2 हम इसको Spring 3 ऐसे लगते हैं अब सारी चीज़ों के नाम करा रहा हो चुके ठीक है क्या क्या निकाला है Acceleration किस चीज़ में निकाला जाएगा Acceleration Blocks में निकाला जाएगा Tension कहां निकाला जाएगा Tension Spring और String के अंदर निकाले जाएगा क्या ये बात के लिए आप लोग अच्छ Solution करेंगे सबसे पहले Acceleration लिखेंगे तीनो Blocks का Before Cutting Acceleration Before Cutting S2 S2 को जो हमने काटा String 2 को काटा है उससे पहले Acceleration क्या था तीनो Blocks का इसका Acceleration A1 इसका Acceleration A2 इसका Acceleration A3 तो ये जो System था It is assumed के ये Basically इसके उपर Net Force 0 लग रही था बात समझें? तीनो Blocks के System पर Net Force कितनी लग रही है? 0 लग रही है तो हम ये बोलेंगे A1 is equal to A2 is equal to A3 is equal to 0 क्या यहां पर कोई परिशा नहीं है आप लोग तो just Before cutting String 2 Acceleration of all the Blocks was equal to 0 तीनों चीज़े लटकी भी थी खामोशी के साथ क्या बात के लिए रहे? Okay Now Tensions Tensions यहां पर Tension कितना? T1 यहां पर Tension T2 यहां पर Tension T3 Right? Okay Tensions Just Before Cutting string 2 Just before cutting String 2 हमें Tension निकाल ले तो इसके लिए शुरुवात कैसे करते हैं? मैटा ध्यान से समभिल ले न बिल्कुल बेर इतना खोल के और इसलिए बता रहे हूं आप लोगो को कि अगली प्रॉबलम में इतनी मेहनत ना करनी पड़े मुझे अगली प्रॉबलम में मैं डारेक्ट लिखना शुरू करूँगा यह सारी चीज़े आप खोद लिखना घर पर जाके हाँ यहां पर बोलो क्या लग रहा है क्या 20 यहां पर 20 तो क्या यहां पर 20 तो क्या यहां पर भी 20 क्या यहां पर एक और 20 तो क्या यहां पर 40 तो क्या यहां पर 40 तो फिर क्या यहां पर 40 ना यहां पर एक 20 और तो यहाँ पर 60 तो यहाँ पर 60 क्या कोई डाउट है एक वैल्यू में भी अगर डाउट है तो पेटा पहले बता दो मुझे अभी तो रंडी होगी चलो फिर पीलेंगे शाम में लिख दू तीवन कितना 16 न्यूटन टीटू कितना टीटू कितना है 14 न्यूटन और टीटूरी कितना है क्या यह हमारे आंसर से हैं नहीं यह तो एक्चुली में वो चीजे हैं जो हमें एक प्राइस कहिए कि गिविन है यह हमने निकाल ली है प्रोसीजर जो के हम बेसीगली एडॉप्ट करते हैं कटिंग के वक्त इसको काटा इसको काटा इसको काटता ही क्या होगा वो कंसेप्ट मैं हर कोस्टन में नहीं लिखवा हूँगा जो यहां आपर लिखवा रहा हूँ ठेक है बात समझ में आ रही है इसको याद रखना यह जो कंसेप्ट यहां पर लिखवा रहा हूँ यह जो मैं लिखवा रहा हूँ इस कंसेप्ट को समझने के बाद तुम स्ट्रिंग और श्प्रिंग का इंशालला कटिंग वाला कोई साभी कोस्टन कर पाओगे public है कि ऎस्ति है करा बपराधन तक प स्थ मृदताएश कर दिता हाई तक दिए इन्स्टेंटली तो एनी वैल्यू एक बात ही है दूसरी बात है लूसरी ओस्ट मेड़ में, है क्यानिज बात कर देख्यू स्ट्ट स्ट्ट एक इस दो और। तो एक जानिज्टलिट तर देख्या जो रदेख्या च्टिटू instantly पहले ही बताओ यह बात समझ में आ गई है या नहीं string का जो tension है यह change हो सकता है किसी भी value पर और कितनी देर लगेगी इसको change होने में कोई देर नहीं लगेगी काईटने वक्त ही change इसका tension 100 newton से 0 पर आ सकता है और 0 से 100 newton पर जा सकता है clear इसका tension किसी भी वक्त change हो सकता है और उस change होने में देर नहीं लगती spring holds the tension holds the tension का मतलब क्या है कि जब काटते हो तो उससे just पहले और उसके just बात tension सेम रहता है हाँ बदलेगा अब बदलेगा जैसे ही एक millisecond होगा एक microsecond होगा फिर बदलना शुरू फोर नहीं हो जाएगा क्यों नहीं हो जाएगा spring का tension depend करता है displacement पर spring का tension किस पर depend करता है displacement पर तो displace होने के लिए तो time चाहिए न बो जैसे जैसे चीजें displace होंगी block displace होगा वैसे वैसे tension change होगा क्या बात के लिए रहे हैं तो displacement में क्योंके time लगता है इसी निये spring के tension को भी change होने में time लगता है तो इसे निये word इस्तेमाल किया जाता है just after तो just after थोड़ी दिर के बाद तो हो कि और क्या हो जाएगा हमें नहीं बता क्या इतना clear है तुम लोग को नव अब solution करेंगे हम सबसे पहले मुझे आप T2 बता दीजिए 0 Newton कब just after cutting just after cutting S2 T2 is equal to 0 Newton क्या यह बात सही है बिटा okay clear है now अब किस ब्लॉक की बात करूं मैं हां किस ब्लॉक की बात करूं बी की बात करूं नहीं तीनों की बात तो दीनों की करनी है मुझे बात तो मुझे किस की करनी है तीनों की करनी है लेकिन मैं आप करूं किस की है? एक ही खर है? पहले एक ही उपर से शुरुवात कर, Okay. F B D बना लें, किसका F B D बना लो विटे मन? है ना? F B D A का बना लो, ठीक है? A का जब F B D बनाएंगे, तो उपर फोर्स बो लिए, το उपर फोर्स बो लिए, 60 न्यूटन, उपर केतनी है 60 Newton क्या यह चेंज हो सकती है किस की फोर्स है यह Spring की फोर्स चेंज हो सकती है क्या नहीं हो सकती है अच्छा नीचे केतनी फोर्स है नीचे केतनी है शाब बाई 20 Newton 20 Newton कहा से आई है इसके मास की विजा से है वो तो रहेगी evergreen force है यह चल रहा हो तो भी रहेगी ठीक है अज़ा कौन सी force disturb हो गई है यह 40 यह खतम हो गई है बात के लिए रहे हैं अब इसके ओपर net force आ गई है क्या उपर की तरफ आ गई है यह net force उपर की तरफ आ गई है तो acceleration a1 भी उपर की तरफ रहेगा तो a1 की वैल्यू बोल बोला जली से 60 माइनस 20 अपॉन शाबाज 2 कितना हो गया बिटा जली से बोलो 20 यह 40 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वेर एवन आगया बिटा अच्छा साथ के साथ बिटा T1 भी बोलतो तो T1 कितना है T1 बोलो शाबाज T1 एस 60 नूटन ओके नओ आप किस ब्लॉक की बात करें हमारे पास T1 आ चुका है A1 आ चुका है T2 आ चुका है आप A2 की बात इसकी बात कर लें 2 kg ब्लॉक की ओके 2 kg ब्लॉक की बात कर लें 2 kg ब्लॉक की बात कर लें 2 kg क्या नाम है उसका of B ओक बिटा उपर फोर्स बोलिए इसके उपर तो 0 हो गई है नीचे फोर्स बोलिए नीचे कितनी है है ना 40 नीचे 40 है या नहीं ठीक है एक्षिली में 40 है क्यों ज़रा यह सोचो आप यह स्प्रिंग खिची हुई है या नहीं खिची हुई है या नहीं एक्सपेंडेड है तो काटने के जज़बाद भी एक्सपेंडेड ही रही तो एक्सपेंडेड है तो 40 upon 2 is equal to 20 meter per second square क्या यहाँ पर हमने बातों बातों में T3 भी निकाल लिया है है ना अरे बोलिये T3 हम निकाल चुके या नहीं T3 कितना है बिटा 20 Newton ओक ना बाकी का यहाँ पर कर लेते हैं अब किसकी बात करेंगे हम कौन से ब्लॉक की बात करेंगे 3rd block की FBD of block number C block number C के ऊपर बात करेंगे ज्यान से देखेंगे block number C पर नीचे की तरफ 20 Newton ऊपर की तरफ बता तो विटा कितनी है ओके ऊपर की तरफ कितनी है 20 Newton यह actually 20 Newton जो है ऊपर की तरफ यह basically क्या चीज़े विटा P3 है ओके इसका acceleration बहुत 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 दुरा ने लिए कितना होगा A3 is equal to 0 क्या सारे चीज़ा आगी काटक इसको ठीक है अगेन the question is same, find acceleration and tension just after cutting S3. string 3 को काटा है, किसको काटा है, string 3 को काटा है, फिर हमें सब कुछ निकालना है, ठीक है, अकल क्या कहती है, ये बिताओ, अच्छा, before cutting तो लिखने की दरूओत नहीं है, before cutting, a1 is equal to a2 is equal to a3 is equal to कितना बिटा बोलो, 0, आजा, tension तो लिखना चाहिए, लेकिन, यहां बोलो, तो बेटा यहां पर बोलो, तो यह 20, यह भी 20, तो फिर यहां पर 40, यहां पर 40, है ना, यह 20, यह वाला देदेगा, तो यह देदेगा 60, निकालना आगिया है यह तो, है ना, बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी बात है अगर निकालना आगिया यह, नीचे से शुरू करेंगे, उपर तक सब निकाल देगे, ऐग्शली में क्या है, इस स्ट्रिन्ग, इस स्प्रििंग के उपर, इसका, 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 तीनों का मास है, आग्या 60, और इसके उपर, इसवाली के उपर, इसका, और इसका मासे, देखो 40, है ना, तो जश्ट बिफोर कैटिंग ऐशा होता है, अच्छा, यह 60 और यह 40 किसक ही बात समझ anx Шuana सब्सक्राइब को अगर इन दोनों के बावर हों तो इस प्रिंग जी और चीज होगी पहली या दूसरी वाली reparlement हई पहली वाली ज्ऴजादा एक जाने तो Also ऐसे जाधा क्षिछी तक कि उसके उपर जादा नूट जाना वे merit आ रहा है न और चलो हiko हां बढ़ी आप बता तो दरा क्या होगा अकल क्या कहरें रही है कौन से acceleration कौन से दो acceleration ऐसे हैं जो cancer होंगे जस्ट after cutting है आप बढ़े में यह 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 हूद आएगा is data इसका acceleration और इसका Imagine जिज़ रहेगा और इसका है है हमाई है किसका चेंज होगा कि a2 और a3 चेंज हो जाएगा है आप बता है ए चेंज हो जाएगा ये चैंज नहीं होगा खे हैं आप लोगों को रोग कर एक बात बता रहा हूं है है यहां यहां यह शिया होगा आभ लिजपरे Debatte ह्लों कर लो आफ कि प्रेंदाढ़ागे कि जब पहले लेक्षर में कटिंग वाला पड़ाया था कि जितना चेंज कट होता है उतना ही एक्सिलेरेशन उतनी ही फोर्स उसके उपर आ जाती है यह बताया था है ना अब ध्यान से देखना ध्यान से तो हम competition में कैसे calculate करेंगे इसको competition में जब हम बैठेवे से कैसे calculate करेंगे करए कट कितना हुआ है twenty so twenty की फोर्स आजाएगी इसके उपर बोलो तो देखते ही cut से बिमाग क्या बोलेगा कि इसका acceleration 10 आगया बोला ना जितना force खतम हुआ उतना reverse में उसे दे दो भात समझ भी आज़ा इसके उपर क्या आएगा इसका कौन सा खतम हुआ है नीचे वाला 20 खतम हुआ है ना जब नीचे वाला 20 खतम हुआ है तो इसको भी 10 दे दो इसका भी 10 होगा उपर की तरह नहीं होगा अभी calculate करके निकालेंगे देखो यहीं निकलेगा क्या आपको बोला क्या है जितनी फोर्स आपने खतम कर दी जितनी फोर्स आपने खतम कर दी उतनी फोर्स उल्टी करके देदो इसको इसको नीचे वाली खतम कर दी ना तो इसको उपर देदो फोर्स इसको देदो तू को 20 फोर्स देदो 20 न्यूटन देदो तो तू को 20 न्यू तो क्या बात क्लिए रहे आपको बताया था उस दिन मैंने और मैंने लिख कर भी बताया था इसको करने की जरूद है सब्सक्राइब बना ले किसका एफ़डी सी ब्लॉक का बना ले ऊपर की दरफ जीरो नीचे की दरफ 20 तो एक्सेलेरेशन भी नीचे की दरफ आएगा एक इसके ब्रावर हो जाएगा 20 बाइ 2 is equal to 10 meter per second square क्या बात के लिए रहे आगे बना और यह कौन सा A3 है यह बेटा A3 now tension बोलो tension T3 बोलो यही पर निकालना है tension T3 tension T3 will be equal to 0 ओके अब FBD बना ले किसका FBD B block का बना ले ऊपर की दरफ force बोलो 40 spring की force है तो change नहीं होगी निचे की force बोलो 20 तो acceleration क्या आएगा इसका A2 40 minus 20 upon 10 कितना होगे बेटा 10 meter per second square अभी हम direction में वैस नहीं कर रहे हैं टीटो कितना हो जाएगा तीटो कितना हो जाएगा बहिए 20 तो खुतम हो चुका है अब कितना है इसके उपर spring के अंदर tension with mass की वज़ासे नहीं होता है खीच जाने की वज़ासे होता है किसके वज़ासे होता है खीच जाने की वज़ासे होता है नहीं आरी वज़ासे spring के अंदर tension किसके वज़ासे होता है खीच जाने की वज़ासे होता है मतलब extension की वज़ासे होता है तो 40 ही रहेगा 40 है तभी तो A to 10 आ गया 40 है उपर की तरफ 40 है नीचे की तरफ 20 है इससे बहले उपर की तरफ 40 था नीचे भी 40 था तो टेंचन कितना था जीरो वो एक्षिलेरेशन जीरो था तो टीटू कितना है ना 40 न्यूटन जस्ट आफ्टर कटिंग है पिटा एक दो सेकंड की बाद तो कम हो जाएगा यह बास समझ भारी है ओके क्या करना है अब क्या करना है मैं एफ बीडी किसका बना है एफ बीडी एक बना ले उपर की तर सिक्स्टी तो बातों बातों मैंने क्या निकाल लिया पिटा टीवन शिस्टी निकाल लिया और यहां पर ए एववन एवन किसके ब्रावर हो जाएगा जीरो ओके आई हो अच्छी बास समझ मैं हाई हाँ हाँ बस आपके दिमाग में एक सवाल डाल रहा हूँ बस एक सवाल डाल रहा हूँ कि अगर ये भी स्ट्रिंग होती तो क्या होता है अगर ये भी स्ट्रिंग होती तो क्या होता है जरह जल्ली से बोलो आप बो, अभी टेंशन कितना है इसका, पहले टेंशन कितना था, साथ, बाद में टेंशन कितना है, साथ, ठीक है, अगर स्ट्रिंग होती ही तो क्या होता है, इस स्ट्रिंग के अंदर क्या लगवा है था, इस स्ट्रिंग बदलता है, बीस कार्ड दिया न, बीस न्यूटन कार्ड दिया न, इस स्ट्रिंग का नहीं बदलेगा, अगर यह स्ट्रिंग होती, तो इसका फोरन उसी टाइम, साट से कितना हो जाता है, उसी टाइम, ब्लोग क जाता यह नीचे इस्ट्रिंग है इस्ट्रिंग है वो ना घटेगी ना बड़ेगी घट तो सकती है बड़ नहीं सकती नीचे नहीं जाएगा वो वही रहेगा बास सबस्ज में आ रही है अभी आ रहा है कोश्चन ऐसा ठीक है बास सबस्ट्रिंग है दहने पक्रण के शेने में रहरंगा five प्रण्यंग थन. क्रण्य। कि दान जा बड़ प्रण्यंग स्ट्रिंग थर्ण्यंग है ना S1 इस सवाल का solution का main point main point T1 will be equal to 0 just after cutting right T1 is equal to 0 just after cutting A1 will be equal to यहाँ पर A1 यहाँ पर A2 A1 will be equal to A2 will be equal to G just after cutting बात कमपड़ मारे हैं यह दोनो acceleration कैसे होंगे यह block ऐसे ही कर जाएंगे pre-fall कर जाएंगे दोसरी बात string 2 will be just stressed after the cutting S1 कैसी रहेगी just stress रहेगी hence T2 बोलेंगे यहाँ पर क्या बोलेंगे T2 is equal to 0 T2 is equal to 0 का क्या मतला just after be cutting तो इसका लब्बे लोग आप क्या निकला conclusion क्या निकला 3 kg and 5 kg block will be will free fall just after cutting S1 क्या बात समिन बाइगी figure okay question बदल रहूं same figure के अंदर find acceleration and tension just after cutting S2 अगर इसको काट दूँ तो क्या होगा किसको काट दूँ इसको काट दूँ तो क्या होगा खाली answer लिख रहा हूं तो मैं समझ में आता है तो बोलना नहीं आता तो भी बोलना जैसे ही काटा उपर जाएगा उपर जाएगा या नहीं कितने से जाएगा यहाँ पर acceleration था T1 यहाँ पर acceleration था T1 नीचे यहाँ पर क्या था T10 यहाँ पर क्या था पचास पचास खतम हो गया क्या खतम हो गया अरे पचास खतम हो गया ना तो काई से उपर जाएगा यह पचास से उपर जाएगा तो इसका मतलब उपर अभी पचास है और उपर 30 भी है तो मैं क्या बोलूँगा P1 is 8P आया कज़ेप क्लियर हुआ और A1 के बोलो P1 चेंज नहीं हुआ है होगा बात में चेंज होगा और A1 कितना शाबा ठीक है जो खतम हुआ है वो लगा दिए जो खतम हुआ है वो लगा दिए उपर की तरफ यह 50 खतम हुआ तो 50 उपर की तरफ आ जाए यही तो बताया था है ना अपने आप 50 उपर की तरफ आने का मतलब गया है यहाँ जो 80 लग रहा था वह अभी भी लग रहा है नीचे 30 उपर 80 यानि उपर कितना है 50 लेकिन ये जस्स आफ्टर कटिंग है ठीक है ठीक है के लिए हाँ बैद दो कोश्चन इस अगीन सेंग और यह थो फाइं अब मैं नहीं लिख रहा सारी टीटेल अब मैं खाली आपर लिख रहा हूं ठीक है देखो यह क्या दीर है S1 S2 S3 यहाँ पर T1 होगा यहाँ पर T2 होगा यहाँ पर T3 होगा यहाँ पर A1 होगा यहाँ पर A2 होगा यहाँ पर A3 होगा यहाँ पर बोलो 10 यह बोलो 10 यह बोलो 10 यह बोलो 20 यह बोलो 30 यह बोलो 30 यह बोलो 30 यह बोलो 50 यह बोलो 80 तो टेंशन बिफोर कटिंग इस्प्रिंग टू हमने लिख रहे हैं बिफोर कटिंग लिख लूँ यहां पर बिफोर बिफोर कटिंग क्या है कि जब हम एस्टू को काटें उसके जस्ट आफ्टर टेंशन और एक्सेलरेशन को निकालना यही तो कुश्चन है तो हम क्या बिफोर कटिंग लिख ले रहे हैं a1 is equal to a2 is equal to a3 is equal to 0 है ना बिटा t1 बोलो 80 t2 बोलिए टीस नहीं टीटू कहां पर रहे हैं यहां पर टीस और टीसरी बोलिए एक मिनट टीस टीस अच्छा यह 50 करतम है यहां पर और यह कितना है बिटा है ना यह तो given चीज़े हैं ओके वाक्स के बात के लिए रहे हैं काटा किसको है बिटा हमने काटा हमने किसको है काटा किसको है इसको काट रहे है अच्छा जल्दी से बता तो a1 कितना हो जाएगा है ना जास्ट आफ्टर कटिंग एस्टू ओके जरह ऐसा टीवन बता दो टीवन कितना हो जाएगा टीवन क्या चीज़ है इस्ट्रिंग है या स्प्रिंग है पचास हो जाएगा फोरन ठीक है कितना हो जाएगा पचास प्रॉबलम से ने तुम्हें बिलकुल सुधार देंगी बिलकुल कंशि़ूजन नहीं रहेगा तो मैं इंशालला डाला कोई इसके बास कुम्हें कोई क्या यह इंस्टेंटली चेंज हो सकता है हां यह लिखा करो चेंज इंस्टेंटली अगर यह बोर्ड में आया और यह लिखिया है ना तुम टीचर बागदा हो या विलकुल ओ हो सकता है और बच्चों भी नमबर काट लेगो इस व्यादे कि उन नहीं लिखा चेंज इंस्टेंटली बिकाउस इडिस ए इस्ट्रिंग यह इस्ट्रिंग है ठीक है ओ बिटा तो एक्सेलरेशन भी आ जाना चाहिए इसके अंदर कोई यह एक्सेलरेशन आएगा कोई नहीं आएगा वा इसका टेंशन चेंज हुआ है इसका तेंशन डुआय moyens के ने यह के बराबर रह गया हैँ इसके व्येग तो इसका ज़स्तर केंग की तना रहेगा ऐगा इस फिर कोई उपर एक नहीं पड़ा अच्छा चलो चाबाश टीटू बदा दो गटा जिरो बात समझ भी टीटू क्या बदा जिरो ऊपर जाने वाला टेंचन इसका खत्म हो गया 30 से तो क्या आप इसके उपर 30 लगा दो तो क्या आप इसके उपर 30 लगा दो अरे बोलो ऊपर जाने वाला इसका टेंचन खत्म हो गया तो क्या आप इसके उपर 30 लगा दो अब ये समझ लो कि ये बाहरी दुनिया से कटो गए दोनों बैस ही करेंगे जैसे भी गिरायट है नहीं आरी बात सुन लें बात सोन लें आप शाबश टी टू जीरो एटू बोलो एट थरी के बराबर जी के बराबर ओके जरा सब भाई या टी थरी के बारे में और थोड़ी सी रोश्नी डाल दो टी थरी कितना जीरो क्योंकि ये जोनों बराबर के उससे खाबश अब तुम सीखे अब के हमने इसके अंदर लड़ गई पुल्ली m kg का मास 4 m kg का मास लटका हुआ है 3 m kg का मास नीचे ग्राउंड में टाइड है क्या और कोई बात नाम लख लेते हैं this is S1 this is S2 घूम क्या रही है तो ये भी S2 ये S3 हाँ भाई पहले कोशन है if the system is in equilibrium find the tension and acceleration find the tension and acceleration of the string is spring and blocks एक कोशन तो ये है और दूसरा कोशन क्या है find पाइन नामा क्यूम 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 स्ट्रिंग S3 first part करते हैं यानि अभी हमने system को कुछ छेला चाड़ा नहीं है कहीं कुछ भी काटा पीता नहीं है अभी क्या निकालना है tension और acceleration बेटा acceleration बोलो है ना इसको A1 बोल दो इसका A2 और इस बोलोग का A3 क्या तीनो जीरो होंगे system system में कुछ बाते करने से पहले एक बात देकर लेतें पहले से देखो ये जो बोलोग है ना 3M वाला ये उपर नहीं जा सकता क्यों नहीं जा सकता क्योंकि अगर ये उपर जाना चाहेगा तो ये वाला टेंशन बढ़ेगा string unstretchable होती है stretch नहीं होगी वो और हम ये भी नहीं वानेंगे कि ये तूट जाएगी तो ये बंदा वाल ये उपर कभी नहीं जाएगा नीचे तो आ सकता है दूसरी बात ये नीचे नहीं जाएगा और एक constraint motion है ध्यान से देखो इसको अच्छे तरीके से समझो अगर ये नीचे आएगा तो इसको ऊपर जाना पड़ेगा तो ये उपर नहीं जा सकता ये नीचे नहीं जा सकता केलिया रहे है हाँ ये कभी ऊपर गया अगर ये कभी अगर ऊपर गया तो यहाँ का टेंशन जीरो हो जाएगा क्या पास समझ मारी है उपर जाएगा ही नहीं है जा जा भी सकता है ठीक है ओक चल इतना काफी है 4MG ठीक है यहाँ पर बताओ 4MG MG 4MG 5MG 5MG 3MG एक जटके में सारी निकल गए या नहीं बोल तो ज़ली से T1 बोलो 3-2 बोलो 3-3 बोलो हो गया पहला सवाल समझ में आगया ठीक है आगे बढ़ते हैं क्या चीज़ क्यों होगा बटाओ उपर कीदाओ नहीं एंड एंड पर अपनी मिडिस सेंटर की तरफ होता है टेंशन जो लगता है वो एंड से सेंटर की तरफ एरो बनता है हमेशन इस्ट्रिंग के अंदर टेंशन कैसे बनता है इस्ट्रिंग और इस्प्रिंग जोनों के अंदर हर एंड को वो अपनी तरफ बीच में खैसने की गोचिश करता है ठीक है तो कभी उपर नहीं होगा उपर थोड़ी ठकी लगा इसको यह अ है ना बात समझ में आरे है ओक ले अब क्या करें इसको हमने काटा किसको काटा इसको जब्ल hiện कैसा लगे का जयान ृब ऐसे ही तो बनेगा ये फिर ये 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 एम ये फोर एम बात के लिए रहे ओके हमने कौन सा खतम कर दिया तो एम जी क्या कर दिया है? खतम कर दिया क्या कर दिया है? अब कहाँ से शुरू आत करें जल सेई प्तु है? ये फोर एम जी है? तो ऊपर क्या रहेगा? यहाँ पर भी फोर एम जी यहाँ पर कितना? एम जी उपर बताओ यहां पर क्या है कि यहां पर क्या है क्या इस्ट्रिंग में इंस्टेंटली टेंशन चेंज हो सकता है क्या करेंं कैसे निकालेंगे है यह नाओ सोचके के इसे इस ऐसे निकाले को ऐसे नहीं यह यह इसकी इक्विचन बनाईए-मधल लोग्59 initially क्या इसके इकुंत निट्टि advocacy क्या सके अंदर बबस्काए Ideally आएगा थे ट therefore ऑफ पर एक्विडिग नोगया क्या ये एत्री के ब्रावर होगा या नहीं कि इसके अंदर कुछ होगा इसके अंदर इसके अंदर जस्ट आप्टर कटेंग इसमें कुछ नहीं होगा इसका वो ही रहेगा इसका इसका वो ही रहेगा चलो बनाओ कैसे बनाएंगे, सोचो, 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 दिमाग पर जोर डालो T2 कहां-कहां पर है T2 कहां-कहां पर है तो दोनों का FBD बना दो, बस जहां-जहां T है, वहां-वहां पर क्या बना दीजिए FBD बना दीए जहां-जहां पर क्या चीज़ है T2 लगा हुआ है है ना बेटा M वाला ब्लॉक है इस पर T2 उपर है और नीचे क्या चीज़ है बेटा 4 और 1MG नीचे 5MG जाके दर रहा है नीचे जा रहा है A2 से और A2 ही बेसिकली किसके बराबर है A3 के बराबर तो A2 ही लग लेंगा 5MG माइनस T2 is equal to MA3 ओके अब 3M वाला ब्लॉक उपर क्या लगा है T2 नीचे क्या लगा है जाके दर रहा है T2 माइनस 3MG is equal to 3M A3 A3 है A2 तोनों अच्चेलराइशन सेम है यह कौनसी इक्वेशन बेटा 2 इक्वेशन जोड़ने कट गया कितना हो गया यह 2 M G is equal to 4 A3 किसके ब्रावर आ गया बिटा A2 किसके ब्रावर आ गया यह यह एक्सेलरेशन जस्ट आफ्टर है ठीक है क्या T2 भी निकाल सकते हैं इससे निकाल भी चले T2 और निकाल के बताएं यह आपर T2 किसके ब्रावर हो जाएगा यहापर वैल्यू बूट कर दीजिए 5 की 5 M कितना हो जाएगा 5 M और यह कितना है 50 M तो T2 कितना हो जाएगा 45 M कितनी हो जाएगा देखें T2 विल भी इकवल टू यह कितना है है ना 5 M और यह कितना है 50 M 50 M में से 5 M गाए 45 M बचे T2 इस इकवल टू 45 M समझ में आया ठीक है दिमाग कद ही तो नहीं हुआ लाइट आगी में ज़रे केमरा बन करते हुआ यहीं से हो जाएगा उपर सी